Hello guys, welcome once again to our channel. तो दोस्तों आपको पता है नीट के जो फॉर्म के डेट्स थे वो ओवर हो चुके हैं। अब एप्लीकेशन फॉर्म एडिट करने की टाइम है 11 से 14 अगस्त को 2 बजे, यानी कि 14 अगस्त को दोपहर 2 बजे तक आप इस Correction window को आप ओपन करके form correction कर सकते हो। इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूँ, Step by Step process बताने वाला हूँ कैसे आपको करना है, कौन कौन से डिटेल्स हैं जो आप एडिट कर पाओगे, क्या फोटो नीट के जो आपके सब्जेक्ट कोड्स हैं, एलिजिबिलिटी कोड्स हैं, अपने name, identity number, question paper, क्या क्या चीज़ें आप बदल पाओगे, कैसे कर पाओगे, सारी चीज़ें आपको बताऊंगा इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो बने रहो वीडियो के साथ। फटाफट स्टार्ट करते हैं। नीट 2021 के form correction का विंडो ओपन हो चुका है, जैसा कि आप ये ऑफिशियल नोटिस आप देख सकते हो 11 अगस्त से। तो करना क्या है हमें दोस्तों, चलो फटाफट से आपको बताता हूँ। आप डायरेक्टली वेबसाइट पे आ सकते हो, ठीक है। सर्च में आपको लिखना है N T A exam results dot com और यहाँ पर आप आओगे, एक एक स्टेप आपको यहाँ बताया गया। अगर आप ये नहीं करना चाहते हो तो आप डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे रखा है मैंने, वहां से जाओ डायरेक्टली कर सकते हो। अगर आप वो नहीं करते हो तो डायरेक्टली आप इस वेबसाइट पे आ जाओ, ठीक है। N T A exam results dot com की वेबसाइट पे आना है आपको। होम पेज पर आपको कुछ इस तरह से मिलेगा, नीचे करोगे scroll, how to fill NEET application form, NEET post card photo वाला पोस्ट मिलेगा जिस पर आपने अभी क्लिक करा। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, मैं पहले बता दे रहा हूं, तो कोई घबराने की बात नहीं है। इसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक ऑप्शन neet form correction का। ध्यान से देखोगे, देखो neet form correction का आपको यहाँ पर विंडो दिख रहा होगा। I hope सभी को क्लियरली दिख रहा है। तो what details can I change, यहाँ पर मैंने आपको सारी चीजें बारीक से बताई हैं। पहले स्टेप्स जान लो कैसे करना है। First of all we need to click, इस लिंक पर आप क्लिक करके यहाँ से Official website के लिए डिटेल ले सकते हो, Official website का लिंक पे डायरेक्ट जा सकते हो। Step two, registration form fill करने वाला जो बटन दिया हुआ है आपको होम पेज पर, उसको क्लिक करना है। उसके बाद आपको पेज खुलेगा जहां पर only registered candidates can sign in वाला ऑप्शन आता है, जहां पर आप अपनी डिटेल्स को डाल सकते हो, अपनी application number, date of birth और जो सिक्योरिटी पिन है उसको डालोगे और एंटर क्लिक करोगे, आपको फॉर्म सबमिशन या करेक्शन के लिए आपको पेज ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको अपने पर्सनल डिटेल्स या फिर जो आपका डिटेल है वो चेंज करने का भी ऑप्शन है और साथ में नीट के डॉक्यूमेंट्स को भी आप करेक्ट कर सकते हो, यानी कि photo, post card size photograph, signature, thumb impression काफी लोगों ने कहा गलत हो गया, वो सारी चीजें सबमिट कर सकते हो, चेक कर सकते हो एंड यहाँ से आप सबमिट कर सकते हो। अब बात करते हैं कुछ डिटेल्स की, तो आप पर्सनल डिटेल्स एडिट कर सकते हो, name, date of birth, father's name, mother's name. यहाँ पर देखो सारी चीजें लिस्ट बनाकर मैंने डाल दी हैं, कुछ छूटा होगा तो वो अपडेट कर दी जाएगी लेटर ऑन the phase, ठीक है। जेंडर अपडेट कर सकते हो, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कोड आप एडिट कर सकते हो, आईडी कार्ड डिटेल्स आप एडिट कर सकते हो, इमेजेस आप अपडेट, अपडेट कर सकते हो, डॉक्यूमेंट्स में आप जाकर अपडेट कर सकते हो, अपनी नेशनैलिटी अपडेट कर सकते हो, बर्थ प्लेस में कुछ मिस्टेक था वो भी अपडेट कर सकते हो। इतना ही नहीं, आप अपने परमानेंट एड्रेस, आप अपने करस्पॉन्डिंग एड्रेस को भी चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आप अपने एकेडमिक डिटेल्स को भी एडिट कर सकते हैं, यानी कि आपके इलेवन टू टेंथ के, इलेवेंथ के, ट्वेल्थ के, कुछ लोग कह रहे थे कि ट्वेल्थ के मेरा मार्क्स आ चुका है तो क्या हम करें, तो आप चाहो तो वहाँ डाल सकते हो डिटेल्स। तो ये आप चीज़ें चेंज कर सकते हो। ध्यान रखें, एक ही बार मौका मिलता है, बार बार आप एडिट नहीं कर पाओगे। तो मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर और एग्जाम सेंटर चॉइस काफ़ी आसान, आराम से और आसानी से आप पहले प्रिपेयर कर लें अपने आप को कि मुझे कहाँ सेंटर चूज करना है, कौन सा सेंटर आपके लिए नज़दीक है, कौन सा दूर है, जो सब्जेक्ट आप क्वेश्चन पेपर का चाहिए वो इंग्लिश है या हिंदी है, वो क्लियरली देख लें और एक बार करें, क्योंकि बार बार मौका नहीं मिलता है। तो इन सब डिटेल्स को आप चेंज कर सकते हो। आई होप ये चीज़ें क्लियर रही। मैंने फिर से बताया दोस्तों, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपली इस वेबसाइट पर आ जाना, N T A exam results dot com आपको टॉप पर दिख रहा है, N T A exam results dot com, Google पर लिखोगे आप डायरेक्टली आ जाओगे। यहाँ पर देख लो नीट एप्लीकेशन फॉर्म वाला टैब है, इसको ओपन करोगे और स्क्रॉल करोगे नीचे में सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। नहीं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया है मैंने, वहां से भी फॉर्म करेक्शन आप कर सकते हो। तो दोनों मेथड्स आप अप्लाई कर सकते हो, जो भी आपको सुटेबल लगता है। आई होप चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और अगर आप डेमो चाहो तो मैं आपको डेमो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पर आपको आना है ऑफिशियल वेबसाइट पर, इस तरह से आप वहाँ लिंक क्लिक करके भी आ जाओगे। नीचे देखो फिल रजिस्ट्रेशन फॉर्म का ऑप्शन है, क्लिक करेंगे हम फिल रजिस्ट्रेशन फॉर्म के ऊपर तो ये देखो लॉगिन का पेज आ रहा है जहाँ पर लिखा है ओनली रजिस्टर्ड कैंडिडेट। यहाँ पर आपको अपना जो भी नंबर होगा वो डाल देना है, पासवर्ड डाल देना है, सिक्योरिटी पिन डाल देना है वन जीरो जो भी है, और साइन इन पे क्लिक कर देना है। मैंने डेमो बताया है, आप इस तरह से कर सकते हो। तो आई होप चाहे चीजें क्लियर हो गई होंगी। स्टिल कोई इश्यू है कमेंट कर सकते हो, मौका मिलेगा मैं बिल्कुल से रिप्लाई करूंगा। Thanks a lot for watching this video. I hope आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। See you again in a new video. Thanks a lot, bye bye.